Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग। I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, क्या आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा झाइयों की प्रॉब्लम है? आपके चेहरे पे धूप की वजह से टेनिंग हो चुकी है, दाग धब्बे हो गए हैं, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल सी दिखाई दे रही है, फेशियल जैसा निखार चाहते हैं आप अपने चेहरे पे, अपने चेहरे की प्रॉब्लम है जितनी भी उसे दूर करना चाहते हैं तो इस remedy को ज़रूर यूज़ करें। इसे लगाने से आपकी स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है, जितनी भी झाइयाँ दाग धब्बे हैं वो ठीक हो जाएंगे। धूप की वजह से अगर टेनिंग है आपके चेहरे पर तो वो भी ठीक हो जाएगी, बहुत अच्छा ग्लो आने वाला है। तो फटाफट से देखते हैं इस remedy को किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है। तो इस remedy को बनाने के लिए सबसे पहले लेना है आलू का रस। आलू को अच्छे से धो करके छील करके उसका रस निकाल लेना है। आप मिक्सी में निकाल सकते हैं या फिर ग्रेट करके निकाल सकते हैं। तो मैंने इस तरह से आलू का रस निकाल दिया है। उसके बाद थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद आपको ऊपर का जो पानी है, आलू के रस के अंदर क्या होता है, ऊपर जो पानी आ जाता है ना, उसको आप निकाल दें। जितना भी पानी है उसे निकाल देना है। निकालने के बाद आप नीचे देख सकते हैं ये जो वाइट वाइट रह जाता है ना, ये आपके चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दाग धब्बों को दूर करेगा, आपके चेहरे पे जितने भी झाइयाँ हैं उसे ठीक करेगा, आपके कलर को फेयर बनाएगा। आलू जो है ना हमारे चेहरे पे ब्लीच का काम करता है। तो आप देख सकते हैं मैंने पूरा पानी इसके ऊपर था वो सारा निकाल दिया है। धीरे धीरे आपको इस तरह से पूरा पानी जो है ऊपर का निकाल देना है। उसके बाद आपको जो ये नीचे वाइट वाइट रह जाता है इसी को यूज़ करना है। इसको लेने के बाद आपको इसमें लेना है एक चम्मच जो है कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर जो है आपके चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये आपको कलर को फेर, ये आपके कलर को फेयर बनाता है। तो आपको पहले कॉफ़ी पाउडर लेना है, उसके बाद आपको लेना है दही। दही जो है ना मैं घर का बना हुआ ले रही हूँ, अगर आपके पास मार्केट वाला है तो आप वो भी ले सकते हैं। दही हमारे चेहरे को मॉइस्चराइज करता है, दाग धब्बों को दूर करता है, झाइयों को दूर करता है। स्किन के लिए दही बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। गाढ़ा दही लेना है आपको, तो इसके अंदर जो है ना आपको दही ले लेना है एक चम्मच भर के। उसके बाद आपको लेना है इसके अंदर थोड़ा सा लेमन का रस। लेमन के अंदर विटामिन सी होता है, ये आपके चेहरे पे जितने भी दाग धब्बे झाइयाँ होती है उसे ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो आपको ज़्यादा नहीं लेना है, चार से पाँच बूंद जो है लेमन के रस की लेनी है। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है, आपको सूट नहीं करता है तो आप लेमन को स्किप कर सकते हैं। उसके बाद इस इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक से दो मिनट अच्छे से मिक्स करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। जब आप इसे एक से दो मिनट अच्छे से मिक्स करेंगे ना तो बहुत अच्छा फेस पैक बनके तैयार हो जाएगा। तो एक से दो मिनट जब मैंने मिक्स किया तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से बन जाता है और थोड़ा पतला ही रहता है ये, क्योंकि हमने इसमें दही लिया है। कोई भी फेस पैक की तरह जैसे हम चावल का आटा, बेसन ये सब लेते हैं ना, वो इसमें कुछ भी नहीं लेना है। सिर्फ आपको आलू के रस के अंदर आपको ये सब चीज़ें मिलानी है। जैसे मैं बता रही हूँ बिल्कुल वैसे आप बना के देखिएगा, बहुत अच्छी remedy है। आपके चेहरे पे जितने भी दाग धब्बे हैं उसे दूर करेगा, दाग धब्बों की तो प्रॉब्लम दूर होगी, साथ में आपके चेहरे पे जितने भी झाइयाँ हैं, पुरानी से पुरानी झाइयाँ हैं वो भी धीरे धीरे चली जाएगी। तो आपको अच्छे से इसे मिक्स करना है, पूरे चेहरे पे लगाना है। आप कम से कम इसे हफ्ते में तीन बार ज़रूर लगाएं। आप चाहें तो दो बार भी लगा सकते हैं, जितना टाइम मिले आप उतना लगाएं। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, चैनल पे नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन पे भी प्रेस करें ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसे आप सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए फटाफट से इसे पूरे चेहरे पे लगा लेते हैं। तो आपको क्या करना है, पहले चेहरे को अच्छे से साफ़ कर लेना है, उसके बाद आपको ये जो remedy है लगानी है। बहुत से कमेंट आते हैं कि मैडम आप तो जो है फेस के ऊपर मेकअप लगा के बैठती हैं और हम जो है ना फेस को धोकर बैठ जाएं। तो देखिए जब भी मैं वीडियो बनाती हूँ तो लिपस्टिक और काजल मैं लगा के बैठती हूँ, क्योंकि ऐसे वीडियो में अच्छा नहीं लगता है। तो इसी वजह से मैं मेकअप नहीं करती हूँ, फेस पूरा मेरा साफ़ ही रहता है। तो उसके बाद इसे आप पंद्रह मिनट तक लगा के रखें और फिर फेस को जो है ठंडे पानी से आपको धोना है। तो इस बात का ध्यान रखें, ठंडे पानी से अपने चेहरे को धो लें। धोने के बाद आप देख सकते हैं बहुत अच्छा ग्लो आता है। आपको इसे पंद्रह मिनट ही लगा के रखना है, इससे ज़्यादा ज़रूरी नहीं है रखना। आप चाहें तो बीस मिनट भी रख सकते हैं। ठंडे पानी से अपने चेहरे को धोएंगे तो आप देखेंगे आपके चेहरे पे जितनी भी गंदगी है वो निकल जाएगी। आपका चेहरा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा, बहुत ज़्यादा ग्लो करेगा, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है। आपको एक से दो मिनट मसाज भी करनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। एक से दो मिनट मसाज करके अपने चेहरे को धोना है। जब धो रहे हैं आप चेहरा तो मसाज करते हुए धोएं। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छा फेस पैक है, ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।